Okay friends, exam race two में आपका स्वागत है। RRB NTPC के लिए आज हम लाए हैं भारतीय अर्थव्यवस्था इंडियन इकोनॉमिक्स, जो आपके नंबर को बूस्ट करेगा। यदि आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारे नए नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलते हैं फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, अनिवार्य बचत का संबंध किससे है? ए आयकर दाताओं पर थोपे गए अनिवार्य निक्षेप जमा, बी निजी क्षेत्र के कर्मचारियों के भविष्य निधि में अभिदान, सी कीमतों में बढ़ोतरी के परिणाम स्वरूप खपत की कमी, डी व्यक्तिगत आय और धन पर कर। जल्दी करिए, नंबर को पाने के लिए आंसर देना होगा। इसका आंसर होगा सी कीमतों में बढ़ोतरी के परिणाम स्वरूप खपत की कमी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिफन निम्न स्तरीय तथा घटिया माल पर विचार करते समय हमें यह ज्ञात होता है कि ए घटिया माल गिफन माल भी अवश्य होगा, बी गिफन माल घटिया माल भी अवश्य होगा, सी घटिया माल गिफन माल नहीं हो सकता, डी गिफन माल घटिया माल नहीं हो सकता। आंसर करिए, नंबर आपको मिलेगा। इसका आंसर होगा बी गिफन माल घटिया भी अवश्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी उद्यमी द्वारा विज्ञापन तथा जनसंपर्क पर किया गया खर्च उसके लिए किस प्रकार के व्यय का हिस्सा है? ए स्थायी पूंजी का उपभोग, बी अंतिम उपभोग व्यय, सी मध्यवर्ती उपभोग, डी स्थायी पूंजी। जल्दी करिए, आपका आंसर आपके नंबर को बूस्ट करेगा, जो RRB NTPC में आपके सिलेक्शन को कोई रोक नहीं सकता। इसका आंसर होगा सी मध्यवर्ती उपभोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिना बीमा योग्य अथवा अनिश्चितता जोखिम है। ए आग, बी बाढ़, सी उस वस्तु की कीमत में परिवर्तन, डी प्रचलन मीन्स फैशन में परिवर्तन।
आपको आंसर दे रहा है, मजेदार क्वेश्चन है। किस वस्तु पर बिना बीमा योग्य, किस पर बीमा नहीं किया जा सकता है, इस पर आपको आंसर देना है। जल्दी करिए। इसका आंसर होगा डी, प्रचलन फैशन में परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या उपभोक्ता अर्ध टिकाऊ वस्तुएं हैं? ए कार और टेलीविजन सेट, बी दुग्ध और दुग्ध उत्पाद, सी खाद्यान्न और अन्य खाद्य उत्पाद, डी पंखा और बिजली की इस्त्री जैसे विद्युत उपकरण। जल्दी करिए, आपका आंसर आपका नंबर जो आपके सिलेक्शन को सिद्ध करेगा। इसका आंसर होगा सी खाद्यान्न और अन्य खाद्यान्न उत्पाद। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसल कर्ज के लिए बैंक को अदा किया गया ब्याज है। ए मध्यवर्ती उपभोग, बी अंतरण अदायगी, सी उपादान अदायगी, डी पूंजी निर्माण। जल्दी करिए, आपका आंसर आपको नंबर। इस क्वेश्चन में यह पूछा गया है कि जब किसान कर्ज लेते हैं तो जब उसकी अदायगी करते हैं तो उसका नाम क्या है, आपको वो बताना है। तो जल्दी करिए, नाम बताइए, नंबर लीजिए। इसका आंसर होगा सी उपादान अदायगी। यदि आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारे नए नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अच्छा लगे तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, घटिया वस्तु के लिए मांग गिरती है जब ए कीमत बढ़ती है, बी आय बढ़ती है, सी कीमत घटती है, डी आय घटती है। आपको आंसर बताना है। एनालिसिस करिए। आपके जेब में जब पैसा होता है तो आप घटिया माल नहीं लेते हैं या सस्ता माल नहीं लेते हैं, महंगा माल लेते हैं। It means इसका आंसर होगा आय बी आय बढ़ती है। यदि आपके जेब में पैसा होगा, यदि आपका आय बढ़ेगा तो आप घटिया माल नहीं लेंगे। It means उसके मांग में गिरावट होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वे वस्तुएं जो या तो उपभोग अथवा निवेश के लिए निर्धारित हैं क्या कहलाती हैं? ए मध्यवर्ती वस्तुएं, बी अंत्य वस्तुएं, सी गिफन वस्तुएं, डी निम्न स्तरीय वस्तुएं। जल्दी करिए, आपके नंबर को बूस्ट करने के लिए आंसर देना आवश्यक है। तो इसका आंसर होगा बी अंत्य वस्तुएं, ऐसी वस्तु जो फाइनल है आपको उपयोग करने के लिए, that is called अंत वस्तुएं और फाइनल वस्तुएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब आयात और निर्यात द्वारा किसी देश में आर्थिक गतिविधियों को प्रभावित करने दिया जाता है तो उस अर्थव्यवस्था को क्या कहते हैं? ए बंद अर्थव्यवस्था, बी खुली अर्थव्यवस्था, सी कृषि अर्थव्यवस्था, डी औद्योगिक अर्थव्यवस्था। आपको आंसर देना है, जल्दी करिए, आपके नंबर आपके आंसर से बूस्ट होंगे। इसका आंसर होगा बी खुली अर्थव्यवस्था, अर्थात ऐसा देश, ऐसा देश जिसके द्वारा आय और आयात और निर्यात अलाउ होता है, that is called खुली अर्थव्यवस्था, ओपन इकोनॉमिक सिस्टम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वर्गीकरण कच्ची सामग्री आधार पर उद्योगों का वर्गीकरण है? ए लघु उद्योग, बृहद उद्योग, बी प्राथमिक और द्वितीयक, सी आधारभूत और उपभोक्ता, डी कृषि आधारित और खनिज आधारित। आपको बताना है कि कौन सी ऐसा उद्योग है जो कच्ची सामग्री पर आधारित है, बिना कच्चे सामग्री से नहीं चलाई जा सकती। आपको आंसर देना है, सोच समझ कर आंसर दीजिएगा, बहुत ही सरल आंसर है जो आपके नंबर को बूस्ट करा देगा। इसका आंसर होगा डी कृषि आधारित और खनिज आधारित।
दोस्तों, हमारा चैनल आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारे नए नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये आपने हमारे वीडियो को पूरा देखा इसलिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम नेक्स्ट टाइम में आपको लेके आएंगे नए पार्ट के साथ, नए सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।